दोस्तों, अभी अभी आपने कोई IPO लिया या कोई शेयर खरीदा और उसका प्राइस गिर गया, अभी आप सोच रहे हैं कि घाटा हो गया, रखें या बेचें, तो घबराइए नहीं, शेयर बाजार में ऐसा ही होता है। अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी कंपनियों के भी भाव गिर जाते हैं कभी कभी। अभी रिसेंटली देखिए एलआईसी का IPO आया, Paytm का IPO आया, दोनों अपने प्राइस से नीचे चले गए। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, try to understand the concept. जब आप शेयर खरीदते हैं तो एक्चुअली में आप वो बिजनेस खरीदते हैं, उस बिजनेस के मालिक बन जाते हैं और वो पूरी कंपनी, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर आपके लिए काम करता है। मान लीजिए आपने एलआईसी का शेयर खरीदा, अब एलआईसी के 12 lakh insurance agent all over India में जो उनके ऑफिस हैं वो काम कर रहे हैं और कमा के आपको देंगे। लंबे समय में ग्रोथ बनती है। अगर मैं Paytm की बात करूं, आज हर मोबाइल में Paytm है, हर मोबाइल Paytm पे जब कुछ ना कुछ मोबाइल यूजर कर रहा है तो वो आपके लिए काम कर रहा है और आप प्रॉफिट बना रहे हैं। लंबे समय में शेयर बाजार में ग्रोथ बनती है। आप एक बिजनेस खरीद रहे हैं, शेयर नहीं खरीद रहे। आपने एलआईसी का शेयर या Paytm का शेयर खरीदा तो आपने बिजनेस खरीदा है और बिजनेस में अप डाउन होते हैं। दो चार अप डाउन होने से हम बिजनेस बंद नहीं कर देते। ऐसे ही शेयर बाजार में भी अप डाउन होते हैं, शेयर प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं। शॉर्ट टर्म में आपको नजर नहीं आएगा पैसा बनता, लेकिन लॉन्ग टर्म में शेयर बाजार में सच में वेल्थ क्रिएट की है। अगर मैं ओवरऑल Share Market की ग्रोथ की बात करूं तो सेंसेक्स और निफ्टी आपने नाम सुने हैं। सेंसेक्स जो आज करीब करीब बासठ हजार लाइफ टाइम टच हो चुका। दोस्तों सेंसेक्स की शुरुआत 1979 में 100 रेट पॉइंट से हुई थी। 2000 आते आते 5000 का हुआ, 2020 में 40,000 का था, 2021 में 60,000, 2022 जो निकल गया अभी 62,000 गिरा हुआ है अभी। लेकिन अगर आप लंबे समय में शेयर बाजार की ग्रोथ देखेंगे तो 17% ग्रोथ आई है ओवरऑल पूरे शेयर बाजार में। तो कुछ कंपनियों में ग्रोथ कम आई होगी, कुछ में ज्यादा आई होगी, लेकिन लंबे समय में यदि आप देखें गिर गिर के आया शेयर बाजार ऊपर, कंपनियों के शेयर भी गिर गिर के चढ़ते हैं, लेकिन जितनी भी बड़ी कंपनियां आज आप देखेंगे, सेंसेक्स उठा लो, निफ्टी उठा लो, टाटा, बिरला, टीसीएस, रिलायंस, सभी कंपनियां गिर गिर के धीरे धीरे बड़ी होती हैं, लंबे समय में पैसा बनता है। जब जब शेयर बाजार गिरा, शेयर बाजार गिरता तो सबके शेयर गिरते हैं। आजकल शेयर बाजार गिरा हुआ है, नेगेटिव सेंटीमेंट है, इसलिए मार्केट में आपको हो सकता है आपके IPO पे अच्छा प्रॉफिट ना मिले, लेकिन जब जब शेयर बाजार जितना जितना गिरा है, चाहे 1988 हो, 1993 हो, या आज से 2 साल पहले फर्स्ट कोरोना हो, उसके बाद उतनी ही तेजी से चढ़ता भी है, लंबे समय में पैसा बनता है। 17% की ग्रोथ शेयर बाजार की है। यदि मैं 15% भी फ्यूचर मान लूं, जिसकी मैं गारंटी नहीं दे सकता, ये सिर्फ मैथमेटिकल प्रोजेक्शन है, तो अगले 5 साल में यही सेंसेक्स आपको 1 लाख के लेवल पे नजर आ सकता है, जस्ट विद 15% कंपाउंडिंग ग्रोथ।
पंद्रह प्रतिशत की ग्रोथ कम नहीं होती। जो भी बड़ी कंपनियां आपने शेयर खरीदे हैं, आप उसमें पंद्रह प्रतिशत की ग्रोथ यदि लें, यदि मैं एलआईसी या Paytm की बात करूं, पंद्रह प्रतिशत ग्रोथ का मतलब होता है दोस्तों पांच साल में पैसा दुगना, दस साल में चार गुना, पंद्रह साल में आठ गुना, बीस साल में सोलह गुना। जितना लंबा समय आप शेयर बाजार में बिताते हैं उतनी अच्छी वेल्थ क्रिएट होती है। दोस्तों सेंसेक्स लो, निफ्टी लो, कोई बड़ी कंपनी देख लो या कोई Mutual Fund देख लो, लंबे समय में पंद्रह, अठारह, बीस प्रतिशत की ग्रोथ बनी है, आपको भी मिल सकता है। But you have to think for a longer period. Short term में कुछ नहीं रखा शेयर बाजार में। बिजनेस ऑनर की हैसियत से शेयर बाजार में आइए, बिजनेस खरीदिए, लंबे समय में प्रॉफिट बनेगा। अगर आप पॉलिसी बाजार, Paytm, एलआईसी कोई कंपनी उठा के देख लो, आज मैंने अगर पॉलिसी बाजार, Paytm या एलआईसी का शेयर लिया है तो मैंने ये बिजनेस खड़ा किया है। ये बिजनेस लंबे समय में मुझे पैसा कमा के देगा। शॉर्ट टर्म में ऊपर नीचे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप कोई भी शेयर खरीद लीजिए, चाहे IPO लें या एग्जिस्टिंग मार्केट से लें, बस ये समझिए कि ये शेयर नहीं है, ये आपका बिजनेस है, ये आपकी खुद की कंपनी है। अपनी दुकान को कौन बंद करता है? एक दिन ग्राहक नहीं आने से क्या दुकान बंद कर देंगे हम? बस शेयर बाजार, Mutual Fund में लंबे समय में पैसा बनता है, लेकिन एक प्रिकॉशन लेनी जरूरी होती है। सभी अंडे एक टोकरी में नहीं रखने चाहिए, इसलिए कभी भी किसी एक कंपनी के शेयर में निवेश नहीं करना चाहिए। ऑलवेज डाइवर्सिफाई योर पोर्टफोलियो. पांच सात दस जगह पैसा बांट के डालना चाहिए शेयर बाजार में। अच्छी कंपनियों के शेयर लेंगे, क्वालिटी शेयर लेंगे, जिनका मैनेजमेंट अच्छा है, बिजनेस मॉडल अच्छा है, तो भविष्य में ग्रोथ बनेगी। और यदि मैं Mutual Fund पे आ जाऊं, एक Mutual Fund में अमूमन 40 से 50 कंपनी के शेयर में पैसा बांट के डाला जाता है। यानी यदि आप एक Mutual Fund लेंगे तो आप एक साथ 50 कंपनियों के मालिक बन जाएंगे। केवल एक हजार रुपए से निवेश शुरू हो जाता है Mutual Fund में। एक हजार रुपए के निवेश में भी आपका पैसा कुछ इस तरह से बटेगा कि दो पेट्रोल पंप खुल जाएंगे, एक कार की फैक्ट्री लगेगी, एक बैंक लग जाएगा, एक कॉलेज खुल जाएगा, एक कोलगेट का फैक्ट्री लग जाएगा, एक हॉस्पिटल लग जाएगा। तो once you invest your money in mutual funds, आपका पैसा 40 से 50 कंपनी में वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो की तरह बांट के डाला जाता है। और यदि मैं Mutual Fund की ग्रोथ की बात करूं, रिलायंस निप्पॉन ग्रोथ फंड अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे में ये Mutual Fund रिलायंस ग्रुप ने लॉन्च किया था, तब इसकी कीमत एनएवी दस रुपए थी। आज सन 2022 इसकी कीमत दो हजार रुपए है। सालाना 21% का ग्रोथ रेट, सेंसेक्स का ग्रोथ 15%, इसका ग्रोथ 21%, कंपाउंडिंग ग्रोथ। और यदि आप ध्यान से समझेंगे तो एक लाख रुपए यदि किसी ने लगा के छोड़ा होता आज उसको दो करोड़ रुपए सच में मिल रहे हैं। यही लेवल का ग्रोथ आप अपने एग्जिस्टिंग शेयर्स या Mutual Fund में फ्यूचर में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यदि मैं इंडिया के सभी डाइवर्सिफाइड Mutual Fund ले लूं, अच्छे बुरे सबकी एवरेज ले ली मैंने, पिछले पंद्रह साल में पंद्रह प्रतिशत का एवरेज आया है। और दोस्तों पंद्रह हजार रुपए महीना जिन लोगों ने पिछले पंद्रह साल में दिया है, आज उनको पंद्रह प्रतिशत के हिसाब से एक करोड़ रुपया सच में वापस मिल रहा है। तो शेयर बाजार और Mutual Fund में ग्रोथ है, लेकिन ऐसा नहीं कि सारा ही पैसा शेयर बाजार में डाल दें। आप अपने पैसे को डाइवर्सिफाई करके चलिए, कुछ इंश्योरेंस लीजिए, कुछ शॉर्ट टर्म सेविंग लीजिए। इंश्योरेंस और शॉर्ट टर्म सेविंग हो जाने के बाद जो पैसा बचे, माने वो पैसा जिसकी मुझे पाँच सात दस साल तक जरूरत नहीं है, मैं मुड़ के नहीं देखने वाला, उस पैसे को आप शेयर बाजार और Mutual Fund में डालिए, लॉन्ग टर्म में आपकी वेल्थ क्रिएट होगी, पैसा बनता है। यदि मैं एक मोटा मोटी ये मान लूं कि हम पैसे को तीन चार जगह बांटते हैं, कुछ पैसे से हम इंश्योरेंस लेंगे, पीपीएफ में डालेंगे, कुछ से गोल्ड लेंगे, शॉर्ट टर्म सेविंग करेंगे, और कुछ पैसे को शेयर बाजार, Mutual Funds, रियल एस्टेट में डालेंगे, तो मोटा मोटी दस प्रतिशत की यदि ग्रोथ आए और दस हजार रुपये महीना आप निवेश करें तो आपका ये लेवल का रिटर्न बन सकता है। अगले बीस साल में बहत्तर पचहत्तर लाख रुपया बनाया जा सकता है। दोस्तों इंडियन इकोनॉमी में दम है, नौ प्रतिशत से ऊपर का जीडीपी ग्रोथ रेट फोरकास्ट हुआ है, जो दुनिया में सबसे ज्यादा है। इंडिया में ग्रोथ है, जबरदस्त ग्रोथ आएगी, शेयर बाजार भी चढ़ेगा, लंबे समय में सबका पैसा बनेगा। तो invest in India, invest in Indian businesses. Share बाजार को सट्टा समझ के मत आइए, शेयर बाजार में लंबे समय के हिसाब से बिजनेस खरीदने का प्लान करके आइए तो आपका भी पैसा बनेगा। एक अच्छे फाइनेंशियल एडवाइजर से मिलिए जो आपकी आर्थिक कुंडली देख के आपको बताए कि कितना इंश्योरेंस, कितना शॉर्ट टर्म सेविंग और कितना लॉन्ग टर्म के हिसाब से you can split up your money into different part. ये दोस्तों क्योंकि यह बात शेयर बाजार की हो रही है तो एक डिस्क्लेमर देना जरूरी है। Mutual fund investment are subject to market risk and insurance is subject matter of solicitation. मैं सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर नहीं हूं। ये प्रेजेंटेशन, ये वीडियो सिर्फ ट्रेनिंग और अवेयरनेस के लिए किया गया है।